दोस्तों आप सभी जानते ही हैं कि हिंदु धर्म में इस्तिरी को देवी का दर्जा दिया गया है और हमेशा इस्तिरी का सम्मान करने की बात कही जाती है इसी के साथ जो ब्यक्ति सचे मन से इस्तिरी का सम्मान करता है उसे जीवन में सभी सुख मिल जाते हैं इसी के साथ इस्तिरी की एक चीज को छूने से जीवन में कई सुखो की प्राप्ति होती है और जीवन में सफलता भी हाशिल होती है अब वो कौन से चीज है ये हम आपको बताते हैं लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल देली न्यूज को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं दोस्तों कहते हैं कि इस्तरी जीवन में हमारे साथ कई रूप में रहती है एक इस्तरी ही मा होती है दादी भी होती है बहन भी होती है और पत्नी भी होती है इसी के साथ वो बेटी बनकर पुरुष के जीवन में खुसियां लाती है हम सभी जानते हैं कि इस्तरी के बगएर तक नहीं करती है वो कठिन से कठिन परिष्टिती से डरती नहीं है और अपने बच्चे को अच्छे संस्कार भी देती है इसी के साथ वन्स को आगे बढ़ाने वाली भी इस्तिरी ही होती है लेकिन क्या आपको पता है कि महिलाओं के पैरों में बहुत बड़ा राज छुपा ह होता है और उससे बहुत पुन्य भी मिलता है कहा जाता है कि महिला के पैर सुबह सुबह उठने के बाद छुने से सारे जर्मों का पुन्य मिल जाता है और महिला के पैर छुने पर व्यक्ति को बड़ी से बड़ी काम्याबी भी असानी से हासिल हो जाती है कहते है कि इस्तिर के बारे में क्या कहना चाहेंगे आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और भी कई सारी ऐसी ही रोचक जानकारियों को जानने के लिए आप हमारे चैनल देली न्यूज को सब्सक्राइब जरूर करें